देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ये अच्छे से जानते हैं कि जनता के दिलों पर राज कैसे करना है। तभी तो 2014, 2019 फतेह करने के बाद अब उनका फोकस 2024 पर है। हालाँकि जिस तरह से मोदी लहर चल रही है उसे देखकर तो यही कहा जा सकता है कि आएँगे तो मोदी ही। पीएम मोदी को हराने के लिए पूरा विपक्ष एकजुट हो गया है। ऐसा लग रहा है कि इस बार का चुनाव मोदी बनाम महागठबंधन होने वाला है। हालाँकि मायावती भी पीछे नहीं है। जी हां, बसपा सुप्रीमो मायावती ने इन चुनावों में अकेले ही लड़ने का ऐलान कर दिया है। इसे लेकर कुछ राजनीतिक विशेषज्ञ ये भी कह रहे हैं कि मायावती का ये फैसला बीजेपी को ही फायदा पहुंचाएगा। इन सब के बीच अब पीएम मोदी ने तगड़ा फैसला किया है, जिसे उनका मास्टरस्ट्रोक कहा जा रहा है। दरअसल पीएम मोदी ने अपने मन की बात कार्यक्रम के 102वें एपिसोड में रविवार को मुस्लिम महिलाओं का जिक्र किया और इसी के साथ मुस्लिम महिलाओं से बातचीत करते हुए भी नजर आए। आपको बताते चलें, पहली बार स्क्रीन पर मुस्लिम महिलाएँ पीएम मोदी से संवाद करती हुई नजर आई। पीएम मोदी को जिस तरह से मुस्लिम विरोधी बताया जाता है, तमाम विपक्षी दल इसको लेकर मुद्दा बनाते हैं, उन तमाम लोगों के मुंह पर यह करारा तमाचा है। सुनिए पीएम मोदी ने किस तरह से मुस्लिम महिलाओं से संवाद किया।
मैं आपको बताया था कि कैसे कश्मीर के नादरू देश के बाहर भी पसंद किए जा रहे हैं। अब जम्मू कश्मीर के बारामूला जिले के लोगों ने एक कमाल कर दिखाया है। बारामूला में खेतीबाड़ी तो काफी समय से होती है, लेकिन यहाँ दूध की कमी रहती थी। बारामूला के लोगों ने इस चुनौती को एक अवसर के रूप में लिया। यहाँ बड़ी संख्या में लोगों ने डेयरी का काम शुरू किया। इस काम में सबसे आगे यहाँ की महिलाएँ आईं, जैसे कि एक बहन है इशरत नबी। इशरत एक ग्रेजुएट है और इन्होंने मीर सिस्टर्स डेयरी फार्म शुरू किया है। उनके डेयरी फार्म से हर दिन करीब 150 लीटर दूध की बिक्री हो रही है। ऐसे ही सोपोर के एक साथी हैं वसीम अनायत। वसीम के पास दो दर्जन से ज्यादा पशु हैं और वो हर दिन 200 लीटर से ज्यादा दूध बेचते हैं। एक और युवा आबिद हुसैन भी डेयरी का काम कर रहे हैं। इनका काम भी खूब आगे बढ़ रहा है। ऐसे लोगों की मेहनत की वजह से ही आज बारामूला में हर रोज साढ़े पांच लाख लीटर दूध उत्पादन हो रहा है। पूरा बारामूला एक नई श्वेत क्रांति की पहचान बन रहा है। पिछले ढाई तीन वर्षों में यहाँ 500 से ज्यादा डेयरी यूनिट्स लगी हैं। बारामूला की डेयरी इंडस्ट्री इस बात की गवाह है कि हमारे देश का हर हिस्सा कितनी संभावनाओं से भरा हुआ है। किसी क्षेत्र के लोगों की सामूहिक इच्छाशक्ति कोई भी लक्ष्य प्राप्त करके दिखा सकती है।